Hello student, once again welcome back in this class, जिसमें आज आपको पढ़ाने वाले हैं क्लास फोर के अंक जगत की वर्कबुक, जिसका आज डे चल रहा है 12, यानी बारहवें दिन की क्लास। और इसमें हम पिछले क्लासों का रिवीजन कर रहे हैं। इन द फॉलोइंग क्वेश्चन, दिए गए प्रश्न में first estimate the approximate answer and then solve. पहले वो कह रहे अप्रोक्सीमेट आंसर आपको पता करना है इनका, मतलब एक अनुमानतः बताना है, तब आपको उसे सॉल्व करके बताना है। तो डायरेक्टली ऐसा नहीं करना है कि आप इनको एडिशन ही कर दें। पढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को। Rohit was riding a motorcycle, Rohit एक मोटरसाइकिल चला रहा था। The weight of the motorcycle was, motorcycle का वजन 117 किलोग्राम था, यानी 117 केजी, एक क्विंटल 17 KG. And the that of Rohit, और रोहित का जो वेट था वो था 67 KG. What will be the total weight of the motorcycle with Rohit riding, जब रोहित उस मोटरसाइकिल को चला रहा था तो दोनों का मिला के वजन कितना था। तो एक तो हम डायरेक्टली इनका एडिशन करके बता सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको एस्टीमेट वैल्यू बताइए, अंदाज बताइएगा। तो अंदाजन कैसे बताएंगे कि ये जो लिखा हुआ 117, ये 100 ही माना जाएगा अगर आपको अंदाजन बताना है तो, और 67 को 70 माना जाएगा। तो टोटल जो वजन हो गया 170 केजी, जो इन्होंने कहा है उसके अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 130 people are sitting in a train compartment. ये ट्रेन के डिब्बे, कंपार्टमेंट मीन्स होता है रेल का डिब्बा। एक डिब्बे में 132 लोग बैठे हैं और दूसरे डिब्बे में 129 लोग बैठे हुए हैं। तो आपको बताना है then how many people are sitting total, तो टोटल उस बस में, उस ट्रेन में कितने लोग बैठे हैं ये बताना है। तो ये 129, 129 को आप मानेंगे, ये सॉरी 132, अगर नियरेस्ट टू 10 लिखना चाहते हो तो नियरेस्ट टू 10 के लिए इसको हम लिख सकते हैं 130 और इसे भी लिख सकते हैं 130। तो ये हो गया 260 पीपल। इसको हमने लिखा था 117 को 100 ही लिख दिया था। अगर आप चाहो नियरेस्ट टू 10 लिखना चाहो तो वो हो जाएगा 120 और ये 70, या 117 को 120 मान लीजिएगा और 67 को आप 70 मान लीजिएगा, तो ये हो जाएंगे फिर 190। ठीक, दोनों ही सही है। वैसे ये जो अभी आपको बताया ये ज़्यादा बेटर है इससे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब यहाँ पे देखो हमें अप्रोक्सीमेट वैल्यू ही फाइंड करनी है इनकी, तो उसके बाद आपको इन्हें एडिशन करना है। पहले फर्स्ट तो एस्टीमेट वैल्यू, आप पहले इनकी एस्टीमेट यानी अनुमानित वैल्यू फाइंड करें फिर एडिशन करें। यानी 341 को आप क्या कह सकते हो, अगर नियरेस्ट टू 100 आप लेना चाहो, लेकिन नियरेस्ट टू 100 नहीं, आप नियरेस्ट 10 करिएगा। 341 को हम मान सकते हैं 340 और 67 को मान सकते हैं 70। अब आप इनका कर दीजिएगा एडिशन, 0 7 4 11 और ये 4, 410।
ये 218 है, 200 यानी 218 को हम 220 मान सकते हैं कि लगभग 220 के पास है हम, और 637 को हम 640 मान सकते हैं। ये, ये जो लास्ट वाला नंबर है अगर 5 या 5 से ज़्यादा है तो जैसे ये 8 का हो जाएगा 0 और 1 इधर बढ़ जाएगा, यानी 18 है कुल मिला के। 18 को आप 20 कर दीजिएगा और 37 को आप 40 कर दीजिएगा, ऐसे है 0 6 8। इसी प्रकार से 47 है, ये लगभग 50 के पास में है तो 50 मानेंगे इसे। और ये देखो 407 है, 407 10 के करीब है तो ये 410 लिख सकते हैं। अब एडिशन कर दीजिएगा इनका, तो ये हो गया 460। ये एट, एट टेन के करीब माना जाएगा और 809 को 810 माना जाएगा, तो ये हो गया 820। इस प्रकार से अप्रोक्सीमेट वैल्यू के क्वेश्चन किए जाते हैं। नेक्स्ट है ये 300, 510 और 2 वंस, इसका मतलब क्या, 300 का मतलब है 300 रुपये, सौ सौ के 3 नोट तो 300 रुपये, 510 का मतलब है दस दस के 5 नोट है तो 50 रुपये, और 2 वंस का मतलब है एक एक के 2, तो ये हो गए 352। अब इधर का देखिएगा, इधर है 500 का मतलब है सौ सौ के 5 नोट है तो सीधे हो गए 500 रुपये। 310 का मतलब है दस दस के 3 है तो हो गए 30 रुपये, और 4 खुले हुए तो ये हो गए हैं 534। इसमें बड़ी संख्या कौन है, बड़ी संख्या 534 है, तो सी पर आप बी पर ऑप्शन लगाएंगे। ए में इधर का बड़ा नहीं है, ये वाला चिन्ह इसमें आएगा तो आपका बी ऑप्शन होगा। ठीक है, देखते हैं Day 13 की class. Day 13 में भी वही कहा गया, पहले आप इनकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू फाइंड करें और उसके बाद आप इसको then solve लिखा हुआ बाद में सॉल्व करना है। तो अप्रोक्सीमेट वैल्यू से मतलब हो गया 569 को हम 570 भी लिख सकते हैं और 207 को हम 210 भी लिख सकते हैं। अब माइनस कर लीजिएगा 0 6 3, ये 500 है ही तो आपको कुछ नहीं करना। 376 को हम 380 लिख सकते हैं। कहने मतलब ये संख्या ये लास्ट वाली 10 के करीब है तो हम ऊपर की तरफ जाएंगे तो 0 8 8। ये थ्री हंड्रेड सेवन हंड्रेड इलेवन है तो सेवन हंड्रेड इलेवन टेन के करीब ही तो सेवन हंड्रेड टेन हो जाएंगे और 1820 के करीब है। अब माइनस कर दीजिएगा, यहाँ पर माइनस करना था सॉरी, 0, यहाँ 10 में से 8 जाएंगे 2 और यहाँ 4 में से 3 जाएंगे 1, 120। यहाँ पर माइनस करेंगे तो 0, 11 में से 2 जाएगा 9 और 6, 690। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब यहाँ सॉल्व करना आपको, यहाँ पर कुछ नहीं कहा गया कि आपको पहले राउंड फिगर में लेना है। Ram counts the chair placed in the row of ceremony. Ceremony का मतलब होगा कोई फंक्शन हुआ होगा, शादी ब्याह समारोह, वहां पर उसने एक पंक्ति में कुर्सियां गिनी है। There are forty five chair in all, तो एक लाइन में 45 कुर्सियां थीं। सम आर कलर्ड, कुछ रंगीन थी और कुछ उसमें सफेद कुर्सियां थीं। आफ्टरवर्ड, उसके बाद ही counted only the white chair, फिर उसने क्या किया, पहले गिनी 45, फिर उसने केवल सफेद वाली कुर्सी गिनी, तो उसने देखा कि सफेद वाली कुर्सी केवल 19 है, तो फिर उसमें रेड कलर या कलर्ड रंगीन कुर्सियां कितनी हैं, तो हम क्या करेंगे, टोटल कुर्सियां थी 45, उसमें से 45, उसमें से 19 व्हाइट वाली चेयर को माइनस कर देंगे, बच जाएंगे आपकी 15 में से 6, 9 जाएंगे 6 और 3 में से 1 या 2, यानी 26 कुर्सी जो थी वो कलर वाली कुर्सी थी। नेक्स्ट है Praveen and Ram got total 31 mangoes. दो लड़के हैं जिन्हें के पास कुल 31 आम हैं। इफ राम गॉट, अब एक लड़के ने तो उसमें से 13 आम प्राप्त किए, तो फिर दूसरे लड़के ने कितने आम प्राप्त किए थे। जब दोनों के 31 हैं और एक के 30 हैं, तो इनका डिफरेंस यानी माइनस कर दो, ये बचेंगे 19, ये 11 में से 3 18, तो एक के पास 13 आम है तो दूसरे के पास 18 है। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है इस क्लास का कि 15 buses are going to towards Chennai Chandni Chowk market. एक जगह से 15 बसें चांदनी चौक के लिए जाती हैं और 17 बसें रामलीला मैदान की तरफ जा रही हैं। किसी ने एक वहां चौराहे पे बैठ के गिनी है, तो how many buses have been counted by Mohan, तो मोहन के द्वारा कितनी बसें गिनी गई। चांदनी चौक की तरफ जाने वाली उसने 15 बसें गिनी है, रामलीला मैदान की तरफ जाने वाली 17 बसें गिनी, तो कुल मिला के उसने 32 बसों की काउंटिंग की है। तो इस क्लास में हमने आपको Day 12 और Day 13 की क्लास को कराया है। आशा करता हूँ आपने समझ पाया होगा। इस क्लास में इतना ही। दैट्स ऑल। जय हिंद, जय भारत।